जिस लम्हें का हमें इंतिजार था, वो आ गया है क्या कहा था उस मुस्तफा ने? जब तक चांद सलामत है आस्मान में, पत्थर की कबर में रहेंगे गुनेगार सारे गुनेगार तो वो इनसान है, मेरा गुनेगार और अब ये चांद लहू-लुहान होने वाला है बहुत जल तुम सब इस पत्थर की कबर से आजाद हो जाओगे और फिर ढूंड के लाओगे वो तलिस्मान जिसमें मेरे नूरे निगाह के जान कहते हाँ शेहजादी के शामियाने काप शुरू होगा और उसी के साथ ख़त्म होंगी मेरी सारी तक्लीफे बुलाईए पुरे परवास को आज अली बाबा की जिंदगी का तमाशा बनेगा क्या राम हो उसके भाई का कासिम कासिम अबुजान अबुजान आपको पता है हमारे काबुल में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी पास खाने को नान तक नहीं है सोच सकते हैं कि आप ये हम तो चौक गए थे ये सुनके कि हमारे काबुल में लोग भूखे भी सोते हैं हमसे राने गया हमने जाके कह दिया शाय खजान जी से कि आज के बाद काबुल के हर गरीब के गर नान और बिर्यानी पहुंचाई जाए हम आपके जजबात की कदर करते हैं शहजादी आप उनकी फिकर मत कीजिए हम सभान लेंगे आए जानती हैं आप आपका निकाह होने से पहले चंद मौके बचे हैं हमारे पास जब हम आपको अपने हाथों से खाना खिला सकते हैं आप याद तो बहुत आएंगी हमें लेकिन आपकी होने वली शादी से हम खुश बहुत हैं लेकिन हम बहुत डरे हो हैं अभू अभू आज से पहले आपने हमें इस महल के बार कदम भी नहीं रखने दिया अब हम आपको कैसे बताए मारियम कि इस महल से बाहर जाना आपके लिए क्यों महफूस नहीं है आपको महल से हमने कभी भार नहीं जाने दिया आपकी भलाई के लिए कैसे भलाई अभू हम भी पूरा काबू घूमना चाहते हैं काबू के आम तो पूरी दुनिया घूमना चाहते हैं अपने आवाम से मिलना उनसे बातें करना अभू आपने कभी महल से बाहर तो जाने नहीं दिया अब आप अचानक से चाहते हैं कि हम निकाह करके हेरत चले जाए क्यों अबो मत बेजिये ना हमें चाहे कुछ भी हो जाए आप शहजादी को दुनिया से महफूज रखियेगा महल के बाहर किसी को इल्म तक ना हो किस शहजादी दिखती कैसी है चले अबो क्या चुपाते आए हम से हम सब अपना हिसाब लेने आया अली मेरे धाई सो दिनार वापिस कर अली मेरे सवा साओ मेरी एक्यासी दिनार और चार बगरी लेके गया था तू चाचा, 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 ताया, सब का हिसाब करेगा यहली बाबा शहजादी के शामियाने का ठेका मिलाए मुझे पेशगी मिलते यू धारी चुका दूँगा यू कितना है हाँ? आपका कितना है? दाइसो दिनार तीन सो लेकर जाना और आपका कितना है? सवाच सव देड़ सो दूँगा और कितना दा? एक यासी हाँ, सा लेकर जाना और साथ में पांच बक्रियां हम जब भी आपसे ये सवाल पूछते आप आप यू ही परेशान हो जाते हैं अच्छा परेशान मत हुए माफ कर दीजी हमे हम फिर से नहीं पूछेंगे अब जो बीत गया है उसके बारे में मत सोचे जो आने वाला है उसके बारे में सोचे अपने शहजादे के बारे में हमें कुछ नहीं सुनना आँंके बारे सुनना भी है और कह भी रही है कि नहीं सुनना है ठीक है जितना यहां की आवाम हम से प्यार करती है उससे कही ज्यादा हमने सुना है वहां की आवाम आपके शहजादे से महबबत करती है जहां चलते हैं दूआ सलाम में हाथ उठते हैं पीर फकीरों के कदम चुमती आवाम मुम जिस गली से गुजरते हैं देखने वालों के सर और सीना फक्र और महबबत से फूल उठते हैं लोग कहते हैं की यही मुबबत कमाई है उन्होंने बाबा तुम जाओ मैं देखता हूँ जाओ तो ये है वो खुशामदीद अली बाबा तुम्हारा खेर मख्तम है भाईजानी चल किया रहा है क्या किया है मैंने कुछ तो बताइये वही तो वही तो हम जानना चाहते हैं कि तुमने जिन्दगी में ऐसा क्या किया है के तुम्हे शहजादी के शामियाना बनाने का ठेका मिल गया ओ तो जलन खीच कर लाई है आप मुद्धीस लोगों अपने महल से बाहर क्या भाईजी शक्ता तो पूछ लेते हैं खामखा गिरबाइं धीना कर दिया आपसे और हुजूर आप आप जानना चाहते हैं नहीं शाही ठेका मुझे क्यों मिला मैं बताता हूँ ये शाही ठेका मुझे मिला क्योंकि मैं इसके काबिल हूँ लेकिन ये बात आप शाही लोगों को हजम कहां से होती के मामूली के लिए एक मामूली से ठेकेदार में इतना हुनर कहां से आ गया घुजूर वो हमाम खाना मैंने बनाया है कभी उसमें घुसल करके देखिए दिल बाग बाग हो जाएगा अली तुमने वाक़ी जिन्दगी में अगर कुछ बनाया है ना तो वो लोगों को बेखूफ बनाया है तुमारे इसी आला हुनर की तारीफ करने के लिए खास तोर पर हाजर हुए हैं हमारे दोस्त उस्मान शहजादी के शामियाने का ठेगा तुम अली बाबा को दोगे कौन है हुजूर इनको बहने कभी देखा ही नी कौन है अब काओ तो याद ताजा करवा दें है हुजूर वैसे तो हम असानी से डरते नहीं है लेकिन उस दिन जब हम लशकरी शामियाने में खापी रहे थे तब हमने बहुत सारे घोडों के दोड़ने की आवाज सुनी खौफ़नाख आवाजे थी हुजूर घर हमने देखा चालिस काले घोडों पर चोड हमारी ओर आ रह बख्ष दीजिए हुजूर बख्ष दीजिए हुजूर लेकिन हुजूर इसने हमें डराने की नाकाम कोशिश की थी यही था हुजूर यही था इसने अपना चेहरा नकाब के पीछे चुपाया था और अपने आपको इबलिस बता रहा था कुछ भी, कुछ भी हुजूर अभी अभी आपने कहा जिसने आपको ड़नाने की नाकामियाब कोशिश की थी वो चेहरे पे नकाब पहन के आया था अगर उसने नकाब पहना था तो आपको कैसे पता के वो मैं था ये तुम्हारा खास दोस्त उस दिन वहां गडरिया बनकर घूम रहा था सबके सामने इबलीस ने इसको मार दिया था फिराज जिंदा होकर यहां टहलने आया है क्या अरे क्या बकवाज है जिस दिन की आप बात करें उस दिन तो मैं परवाज में था ही नहीं जिसने कहा है सही कहा है कि जूट बोलने के लिए अकल चाहिए होती है पहली बाद तो ये दोस्की एक काम किस दिन को हुआ ये उन्होंने बता है नहीं तो आपको कैसे बता चला और दूसरी बाद अगर आप कहते ही कि अप उस दिन परवास में थे तब भी हम मान लेता है अब आप परवास में थे ही नहीं तो कहा थे गठरिया बने घुम रहे थे और हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि उस दिन इबलीज मने यही गुम रहे था क्यूंकि वो इबलीज 40 चोरों का सरकना मरने के बाद कबर से निकल कर 40 चोरों को कबर से निकाल कर 31 घोडों के साथ यह कहने आया था कि शामियानिय का ठेका अली पाबा को मिला इससे बहतर उनके पास और कोई वज़ा नहीं थी कबर उसे बाहर निकलने के कमाल करते हैं आप यह लग जूट मूट के बाते बाते बेना कर क्यों वसा रहे बाबा को फिकर मत कर गो जेस अब ही देखना कि कैसे मूट तो जवाब देंगे बाबाई ने हरे हुजूर कुछ भी अब ये चालिस चोरो का सरगना हमारी सिफारिश चू करेगा हमें क्या पता क्या पता मुरीद रहा हो हमारे हमाम का नहाने आया हो कभी हमें क्या पता हुजूर चुप एक दम चुप अब एक लफ्स भी मत निकालना अपने मूँसे जरा भी शरम नहीं आती ना तुझे इसकादर जूट बोलते हुए सबसे सर जुख जाता है मेरा ये सोच कर भी कि तेरा नाम मेरे नाम के साथ जुड़ा हुआ है काश तू पैदाईन हो हाओ ये जिल्लत बरदाशने करने पढ़ते मुझे काश तू पैदाईन हो हाओ ये जिल्लत बरदाशने करने पढ़ते मुझे अली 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 क्या हो गया है तुम्हें अरे तुम्हारे अब्बू अल्ला उन्हें जन्हत नसीब करे जादूगर मुस्तुफा के बड़े ऐसान है काबूल पर जिन चालीस चोरों को उन्हें ने जहन्नम हारत कर दिया था उनहीं ही 44 को फिर से जन्दा करके तुम लोगों में दहशत पैला रही हो। खौफ पैदा कर रहे हो लोगों में अज तुम्हारे अग्पू जहां भी होंगे जहां से तुम्हें तेख रहे होंगे किस गदर पशेमा और शर्मिंदा हो रहे होंगे। हा देखो ना कालिक पूद दी इनके चेहरे पर सिया कर दिया उनके चेहरे को क्या कर रहे है वाली तू खर अवाम में हम यहां मैलान करते हैं कि इस इस हरकत की वजये से शहजादी के शामियाना बनाने का ठेका फिर से खोला जाए पर से खोला जाए और इस से और इस से उठेका वापस लेडिया जाए और ये हमारा हुकुम है पहले शाही सडक से निकाले गे और अल्ला ने चाहो तो मामूली गली क्या पूरे परवाद से निकाले जाओगे उस इनका अधान आपने ही खड़े हो के सीना चोड़ा करके शाही सडक में दाकिल होंगे अब अपनी गली में भी सर जुका के चलना बड़ेगा किसमत क्या करे बड़ी बद्तम इस चीज है बहुत तरह सारा हमें आप पर और आपके भूखे बच्चो पर काश की हम कुछ कर सकते हैं पर मजबूरी है हम कुछ करना ही नहीं चाहते हैं बाबा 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 ठट चले तुम रुक चलो मैं हाथो ली दिन पदरने वाने हमारे दिवाश एजादी कर शामया ना बन जाए उसकी बाचन दिनारी में लेखिए उससे हम गुड्रेज का बहतरी नाज कराएंगे पर एक एक करके तुम सब बच्चों के खौप पुड़े करेगा दुवारा बाबाबा करके पाद समचा चाओगा समचा चाओगा अली की इस हरकत की वज़े से उठी का वापस लेगिया जाए तुम लोग की भापो कुछ नहीं हो कचर चाला गाता आग में तुम नहीं के दिख रहे हम। यह जो कुछ भी हो आई यह सब मेरे दिमाघ का ही मेरे दिमाघ की चला गी थी है जैसा मैने चाहाँता सब कुछ बैसा ही होरा न हाँ अब देखना e तुम देखना, बहुत चल्दा मारे पास, बहुत सारी दिनारी होगी बाबा, हमें दिनार नहीं चाहिए, हमें बसा हस्ते वे चीए, सच्छी की हस्ते वे, ऐसे जूट-पूट नहीं हाँ बाबा, तारीक गव है, आस तक ना कोई दिनार से खेल पाये, और नहीं गप्पे ररा पाये खेलने के लिए और गप्पे रराने के लिए चाहिए होते हैं दोस्त और बाबा, जो कि हमारे पास पहले सही है हाँ बाबा, हमने भी सोचा बाद में क्यों में क्यों चाहिए मुवालिम क्यों कुछ भी सिखना है, आके बाबा से ही सिख लो बिल्कुल सही, अब ज़्यादा दिनार होएंगे तो उनको समालने की मशक्कत कोई चोरी कर लेगा तो, चोरो का गोई भरोसा है आज कर को होगी तो दर्थ हमें भी तो होगा ना हमें कुछ ने चाहिए, हमें बस आपके चेहरे पर मुस्कान चाहिए हम लग सब कुछ सह सकते, क्योंकि जब तक हम सब साथ हैं कि तो, चाहिए, हमें बसुछ उष्ट ने कर एक करें बाम दमार्द गवत्त बंग, हम आपके चिछ आपके तो, प्रिक शाद एफघ्टनमार्द कि प्रिए हम रखकें कि भी समाल प्रिक टूँझए चाहे पूरी काहिनाच से लड़ना पड़े तुम बच्चों के सारे खाब पूरे करके रहूंगा मैं हार नहीं मानूंगा